हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे poem Strange Talk. A little green frog lived under a log and every time he spoke, instead of saying good morning, he only said croak croak. एक छोटा हरा मेंढक एक लट्ठे के नीचे रहता था। वो हमेशा गुड मॉर्निंग बोलने की बजाय केवल कहता croak croak. A duck lived by the waterside, and little did he lack. But when we asked, How do you do? He only said, Quack, quack. एक डक पानी के किनारे रहता और पानी कम था, लेकिन वह लेकिन जब हम पूछते हाउ डू यू डू, आप कैसे हो, he only said quack quack, वह केवल कहता quack quack. A little pig lived in a sty as fat as he could be, and when he asked for dinner he cried aloud, wee wee. एक छोटा पिग स्टाई में रहता था, जितना मोटा हो सकता था मोटा था, और जब हम पूछते उसे डिनर के लिए पूछते, ही क्राइड अलाउड, वह जोर से चिल्लाता wee wee. Three pups lived in a kennel and loved to make a row, and when they met, may we go out, they said bow wow bow wow. Three pups doggy के बच्चे एक कैनल में रहते थे और उनको जब बाहर जाना होता था तो वे एक पंक्ति बनाकर खड़े हो जाते थे। तो इसका मतलब होता था क्या मे वी गो आउट, क्या हम बाहर जा सकते हैं। They said, वे कहते bow wow bow. If all these animals talked as much as as much as little girls and boys and all of them tried to speak at once, wouldn't it make a noise? If यदि सभी जानवर एक इन छोटे लड़के लड़कियों की तरह एक साथ बात बोलते तो क्या शोर नहीं होता। न्यू वर्ड्स, इंस्टेड, इंस्टेड मतलब की बजाय, लैक कमी, स्टाई सुअर के रहने की जगह, कैनल जहाँ पर डोगी रहते हैं, रो पंक्ति, मेंट मतलब इसका अर्थ। Thank you. आज की वीडियो में इतना ही।